दोस्तों, क्या आप लोग play store ki id बनाना चाहते हैं, आप लोग न्यू mobile लिए हैं, आप लोग यहाँ पे आईडी बनाना चाहते हैं, या आपका पहले से आईडी है, आप लोग दूसरी आईडी यहाँ पे बनाना चाहते हैं, तो आप लोग play store में दूसरी आईडी या न्यू आईडी कैसे बना सकते हैं, चलिए बताता हूँ। जैसे यहाँ play store यहाँ पे क्लिक कर रहा हूँ तो यहाँ पे ऐसा ओपन हो रहा है, यहाँ गूगल प्ले और यहाँ साइन इन का ऑप्शन शो करा। आप लोग यहाँ पे न्यू आईडी बनाना चाहते हैं, न्यू अकाउंट क्रिएट करना चाहते हैं, तो दोस्तों इसके लिए सबसे पहले आपको ये करना है, जो वीडियो आप लोग देख रहे हैं वीडियो को लाइक करना है, चैनल को सब्सक्राइब करना है और यहाँ कमेंट कर देना है play store, बस आपको इतना कमेंट कर देना है। फिर जैसे आप लोग play store की न्यू आईडी को बनाना चाहते हैं तो सबसे पहले आपको play store को ओपन कर लेना है। जैसे मेरे play store शो करा तो यहाँ पे क्लिक करना है, यहाँ पे play store ओपन हो गए, तो यहाँ गूगल प्ले और यहाँ पे साइन इन का ऑप्शन शो करा। दोस्तों जो तरीका बता रहा हूँ इस तरह आप लोग स्टेप बाय स्टेप फॉलो करेंगे तो बहुत आसानी से आप लोग यहाँ पे आईडी को बना पाएंगे। तो यहाँ पे हमें साइन इन यहाँ पे क्लिक करना होगा। जैसे यहाँ पे क्लिक किया हूँ तो यहाँ चेकिंग इन्फो हमें वेट करना है। दोस्तों यहाँ पे देखिए प्रोसेस चलता है। अगर आपके पास पहले से देखिए कोई ईमेल आईडी वगैरह है तो यहाँ पे आप लोग ईमेल आईडी इंटर करेंगे, यहाँ नेक्स्ट वाले पे क्लिक करना है, फिर यहाँ पे पासवर्ड इंटर करना है, तो आप लोग लॉगिन कर सकते हैं। दोस्तों लेकिन आप लोग नए अकाउंट ही बनाना चाहते हैं तो यहाँ पे एक ऑप्शन मिल जाता है क्रिएट अकाउंट। दोस्तों इसके पहले बता दूं, अगर आपका पहले से कोई आईडी है आप लोग फॉरगेट करना चाहते हैं तो यहाँ से फॉरगेट कर सकते हैं। अगर आप लोग इसका डिटेल देखना चाहते हैं तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको वो वीडियो मिल जाएगा, उसको वीडियो को देख लीजिएगा तो आप पुरानी आईडी को आप लोग, अ, देखे ढूंढ पाएंगे। जैसे आप लोग नए अकाउंट बनाना चाहते हैं तो यहाँ क्रिएट अकाउंट आपको यहाँ पे क्लिक करना होगा। फिर यहाँ पे ये ऑप्शन शो करेगा, यहाँ my personal use, for my child, for work और माई बिजनेस। आप लोग जिस हिसाब से क्रिएट करना चाहते हैं कर सकते हैं। जैसे हमें पर्सनल यूज करना है तो यहाँ फॉर माई पर्सनल यूज यहाँ पे क्लिक करना है। इतना करने के बाद क्रिएट ए गूगल अकाउंट और यहाँ इंटर योर नेम और यहाँ पे फर्स्ट नेम और सर नेम, और सर नेम ऑप्शनल है, आप लोग यहाँ पे सर नेम रखना चाहें तो रख सकते हैं, नहीं केवल फर्स्ट नेम लिखना है। हम तो मैं यहाँ पे फर्स्ट नेम और सर नेम दोनों लिख देता हूँ। उसके बाद हमें यहाँ नेक्स्ट यहाँ पे क्लिक करना होगा। जैसे फर्स्ट नेम यहाँ पे क्लिक कर रहा हूँ और यहाँ पे मैं अपना नाम लिख देता हूँ विकास। इस जो भी आप लोग नाम देना चाहते हैं आपका अपना नाम, इस आप लोग यहाँ पे नाम दे सकते हैं। आप लोग अपने नाम से बनाना चाहते हैं अपना नाम दे सकते हैं, जो भी नाम से बनाना चाहते हैं वो नाम दे देना है। जैसे सर नेम मैं यहाँ पे मौर्य कर देता हूँ, यहाँ विकास मौर्य मैं लिख दिया हूँ। फिर यहाँ नेक्स्ट हमें यहाँ पे क्लिक करना होगा और यहाँ पे ये ऑप्शन आ जाएगा गूगल और बेसिक इन्फॉर्मेशन। बेसिक इन्फॉर्मेशन में यहाँ पे डे, मंथ, ईयर। तो दोस्तों यहाँ पे आपको डेट ऑफ बर्थ यहाँ पे आपको अपनी इंटर करना है। तो दोस्तों मैं यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ इंटर कर दूंगा और फिर यहाँ जेंडर, आपका देखिए जो भी जेंडर है, आप लोग मेल फीमेल जो भी हैं आपको यहाँ पे क्लिक करना है। इसके पहले मैं डे वाले पे क्लिक करता हूँ तो यहाँ पे देखिए मैं आपको डेट ऑफ बर्थ यहाँ पे इंटर करके दिखा देता हूँ। यहाँ मंथ वाले पे क्लिक करना है, आप लोग जो भी आपका डेट ऑफ बर्थ का मंथ हो वो सिलेक्ट कर लेना है और जो भी ईयर है आपको अपने ईयर को सिलेक्ट कर लेना है। इतना कर लेना है। फिर यहाँ जेंडर यहाँ पे क्लिक करना होगा। फिर यहाँ पे आपको देखिए मेल फीमेल जो है वहाँ पे क्लिक करना है। जैसे मैं मेल कर देता हूँ। फिर इतना करने के बाद हमें यहाँ नेक्स्ट यहाँ पे क्लिक करना होगा। जैसे यहाँ पे क्लिक किया हूँ, क्रिएट ए जीमेल एड्रेस, तो यहाँ पे आप लोग जीमेल एड्रेस को यहाँ पे क्रिएट कर सकते हैं। तो यहाँ पे जो भी आप लोग नाम देना चाहते हैं वो नाम दे सकते हैं। जैसे मैं कर देता हूँ विकास मौर्या, जो भी आप लोग नाम देना चाहते हैं आपको अपने हिसाब से नाम दे देना है। ये नाम दे दिया हूँ। फिर यहाँ पे कुछ और लिख देता हूँ, जैसे लिख देता हूँ वन सिक्स सेवन ऐसे ही लिख दिया हूँ। फिर यहाँ पे देखिए at rate Gmail dot com ये ऑटोमेटिक देखिए ऐड है, तो हमें यहाँ नेक्स्ट वाले पे क्लिक करना है। दोस्तों यहाँ पे अवेलेबल होगा तो यहाँ पे ये आ जाता है, नेक्स्ट वाले पे आ जाता है। अवेलेबल नहीं है तो यहाँ पे देखिए ऐसा आ गया है। आप लोग दूसरा नाम दे सकते हैं, दूसरा नाम यहाँ पे लिख सकते हैं। और यहाँ पे जो अवेलेबल है यहाँ पे ये शो करा, आप लोग इसे ही रखना चाहते हैं तो आपको यहाँ पे टिक कर देना है। तो इतना करने के बाद फिर यहाँ पे ये ऑप्शन आ जाएगा नेक्स्ट, आपको यहाँ पे क्लिक करना होगा। और जैसे यहाँ पे क्लिक किया हूँ तो यहाँ क्रिएट ए स्ट्रॉन्ग पासवर्ड, तो आपको यहाँ पे स्ट्रॉन्ग पासवर्ड को क्रिएट करना होगा। दोस्तों यहाँ पे आपको देखे कुछ लेटर रखना है, कुछ नंबर रखना है और यहाँ कुछ स्ट्रॉन्ग करेक्टर को देखे कुछ स्मॉल और कुछ यहाँ कैपिटल, उस तरह आपको यहाँ पे क्रिएट करना है। इतना करने के बाद आपको यहाँ नेक्स्ट यहाँ पे क्लिक करना है और कम से कम आप लोग छः या आठ कैरेक्टर का रखेंगे तो बेस्ट पासवर्ड रहेगा। पासवर्ड आपको क्रिएट करना है, फिर नेक्स्ट वाले पे क्लिक करना है। आप लोग पासवर्ड को देखना चाहते हैं तो यहाँ शो पासवर्ड पे क्लिक करना है। आप लोग इस पासवर्ड को देख भी सकते हैं। फिर यहाँ पे हमें नेक्स्ट यहाँ पे क्लिक करना है और यहाँ पे प्रोसेसिंग चलेगा और ऐड फ़ोन नंबर, आप लोग यहाँ पे फ़ोन नंबर ऐड करना चाहते हैं तो आपको नीचे आना है, तो यहाँ पे आपको यस वाले पे क्लिक करना है। आप लोग फ़ोन नंबर को ऐड कर सकते हैं, स्किप करना चाहें तो स्किप कर सकते हैं। मैं यस वाले पे क्लिक करता हूँ और यहाँ पे ये ऑप्शन आ गए रिव्यू योर अकाउंट इन्फो, और यहाँ पे देखिए जो आपका नाम होगा ये नाम शो करेगा, जो आप लोग ईमेल यहाँ पे क्रिएट किए हैं ये ईमेल शो करेगा। फिर आपको यहाँ नेक्स्ट यहाँ पे क्लिक करना है और इतना करने के बाद यहाँ प्राइवेसी एंड टर्म्स ये ऑप्शन मिलता है, तो हमें नीचे आना है और इनके आप लोग प्राइवेसी एंड टर्म्स पढ़ना चाहें तो पूरा आप लोग पढ़ भी सकते हैं दोस्तों। लेकिन आप लोग पढ़ भी लेंगे तो आपको I agree करना जरूरी है, तो I agree वाले पे हमें क्लिक करना है और इतना करने के बाद फिर यहाँ पे प्रोसेसिंग चलेगा, हमें वेट करना है। तो दोस्तों आप लोग वीडियो को ध्यान से देखिएगा तो आप लोग भी इस तरह बहुत आसानी से यहाँ पे आप लोग play store ki id को बना पाएंगे। तो यहाँ गूगल सर्विस ऑप्शन आ जाता है, आपकी जो ईमेल है यहाँ पे शो करेगा। यहाँ यूज बेसिक डिवाइस बैकअप, आप लोग इसे ऑन रखना चाहते हैं तो यहाँ पे आपको ऑन रहने देना है, यहाँ पे कुछ नहीं करना है। और यहाँ पे एक्सेप्ट यहाँ पे क्लिक करना होगा। और जैसे यहाँ पे क्लिक करेंगे फिर यहाँ पे रीडायरेक्ट हो जाएगा play store के लिए। और यहाँ पे देखिए जो अभी तक मेरा play store ओपन नहीं हो रहा था और यहाँ play store ओपन हो गए, जिससे आप लोग देखना चाहते हैं यही आईडी है कि नहीं है, तो आपको यहाँ पे क्लिक करना होगा। तो दोस्तों यहाँ पे जो भी आपकी आईडी होगी यहाँ पे शो करेगी। दोस्तों इस तरह आप लोग यहाँ पे क्रिएट कर सकते हैं। अगर आपका यहाँ पे नहीं मिल रहा था, जैसे आपका पहले से यहाँ पे आईडी है, आप लोग जाना चाहते हैं न्यू अकाउंट मैं कैसे क्रिएट करूँ, तो आपको जैसे play store ओपन करेंगे तो यहाँ पे प्रोफाइल वाले पे क्लिक करेंगे तो फिर आपको यहाँ पे क्लिक करना है। तो यहाँ ऐड अनदर अकाउंट यहाँ पे क्लिक करना है और जिस तरह मैं बताया हूँ इसी तरह आपको यहाँ पे दो आपको अकाउंट क्रिएट करना है, गूगल वाले पे क्लिक करना है और जिस तरह प्रोसेस बताया हूँ आपको उसी तरह फॉलो करना होगा। आपको यहाँ पे जिस तरह देखिए आपको नाम और यहाँ पे देखिए जो भी जैसे बताया हूँ उस तरह आप फॉलो करेंगे तो आप लोग यहाँ पे देखिए न्यू अकाउंट बना पाएंगे। जैसे मैं तो पहले बता दिया हूँ, इस तरह आप लोग यहाँ पे अकाउंट बना सकते हैं। जैसे मेरी play store ki id बन गई तो यहाँ पे ये ऑप्शन आ गए, तो हमें यहाँ ओके वाले पे क्लिक करना है। और जैसे अब आप लोग यहाँ पे कोई भी एप्लीकेशन को डाउनलोड करना चाहते हैं तो आपके यहाँ सर्च वाले पे क्लिक करना है। जो भी एप्लीकेशन को डाउनलोड करना चाहते हैं वो आपको यहाँ पे लिख देना है। जैसे मैं लिख देता हूँ वी आई, मतलब जो भी आप लोग एप्लीकेशन को डाउनलोड करना चाहते हैं वो सर्च करना है, यहाँ सर्च कर लेना है तो यहाँ पे ये ऑप्शन आ जाएगा। जैसे आप लोग डाउनलोड करना चाहें इंस्टॉल वाले पे क्लिक करेंगे तो दोस्तों यहाँ पे इंस्टॉल होने लगेगा। दोस्तों पहले अभी तक यहाँ पे आपका play store ही ओपन नहीं हो रहा था तो आप लोग कुछ यहाँ पे डाउनलोड नहीं कर पा रहे थे। इस आप लोग बहुत आसानी से यहाँ play store से कुछ भी डाउनलोड कर पाएंगे। तो दोस्तों इस तरह आप लोग बहुत आसानी से play store ki id को बना सकते हैं।